असलाम वालेकुम दोस्तों आपका इस्तक्बाल है हमारे यूट्यूब चैनल में हम उमीद करते हैं कि आप सभी खैरियत से होंगे अपना ध्यान रख रहे होंगे आज मैं आपको बताने जारे हूँ कि कैसे आप तीन अंडों का इस्तमाल करके कर सकते हैं वशीकरण जी हां दोस्तों एक वशीकरण का उपाय मैं आज आपको बताने वाली हूँ जिससे कि आप किसी को भी किसी भी लड़की को या महिला को या अपने पुराने प्रेमी को आप अपने वश में कर सकते हैं या कोई ऐसा व्यक्ति जिससे आप बहुत प्यार करते हैं लेकिन वो आपकी बात नहीं समझ रहा है और आप चाहते हैं कि वो आपके दिल की बात समझ जाए तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं इसमें आपको सिर्फ अंडों का इस्तमाल करना है और आपको एक पैन की कियेगा बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि इसमें को चोटी-चोटी बाते हैं जिनको आपको ध्यान रखना है तब ही आपका यह उपाय काम करेगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को दबा दीजिए जिससे कि आपको उमारे जो नए वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा अब दूस्तों शुरू करते हैं इस उपाय को सबसे पहले तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको पाक साफ होकर ही इस उपाय को करना है किसी का भी फायदा उठाने के लिए या उसे मिस यूज करने के लिए या फिर आपके कोई टेंप्ररी कोई चाहत है तो उसे पूरा करने के लिए आप इसे बिल्कुल मत कीजिए क्योंकि ये उपाय सौ परसेंट काम करता है तो अगर आप किसी से सच्छी महबबत करते हैं चाहते हैं कि वो व्यक्ति चाहे वो लड़का हो या लड़की हो आपकी जिन्दगी में हमेशा के लिए आ जाए आपसे उसे बे इंदहा मुहबत हो जाए आपकी हर बात हो माने तो आप इस उपाय को कीजेगा वरना मत कीजेगा क्योंकि अगर आपने ऐसा सुचकर इसे कर लि आप उसी के उपर इस उपाय को कीजेगा और वुजू कर लीजेगा इसे करने से पहले तीन अंडे आपको लेकर आने हैं वुजू करके साफ हो जाएए उसके बाद आपको अंडे को अपने सामने रखना है और इन अंडों के उपर आपको लिखना है नाम जिहां सबसे पहले कंडे को लीजिए और उसके बाद अपने प्रेमी का नाम आपको यहां पर लिखना है मान लीजिए जो भी आपके प्रेमी का नाम है वो लिखने के बाद आपको इस पर और भी चीज़ें लिखनी होंगी इसलिए ध्यान रखिए कि यहां उपर लिखना शुरू कीजिए और उ जो भी भाशा आपको आती हो LAURES AAKB LEAGा लिख सकते हैं उसके बीच में आपको लिखना है 786 है कि और नीचे की तरफ आपको लिखना है अपना लाव है तो पर अंध्य लिख सकते 786 लिखना है आपको और नीचे लिखना है आपको अपना नाम इस तरह से दो अंडे पर आपने लिख दिया फिर इसी तरह से आपको तीसरे पर भी लिख देना है तो दोस्तों ये इस तरह से आपको लिख लेना है अपने सामने इसको रखना है और उसके बाद आपको करना किया है दोस्तों कि आपको आरिफ जो है जिनका जिनको आप अपने वश में करना चाहते हैं जैसे कि मैंने आरिफ लिखा हुआ है जो भी आपकी प्रेमी है आपके बॉइफरेंड है या फिर जो भी ऐसा वेक्ति जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं उनसे बहुत ज़्यादा मौबबत करते हैं और चाहते हैं कि वह भी आपकी मौबबत में दीवाने हो जाएं तो आपको उनका नाम इस तरह से लिखने के बाद इस इन तीनों अंडों को अपने सामने रखना है और उसके बाद 5 मिनट के लिए आपको उनके बारे में सोचना है जी हाँ आपको उनके बारे में अपने जहन में जो भी उनकी इमिज है जो भी आप उनके बारे में सोचते हैं वो सोचना है और उनकी जो फोटो है वो आपके दिमाग में बनी होनी चाहिए आपको उनका चेहरा अपनी दिमाग में दुबारा से याद करना है कि कैसे आप उन्हें बहुत ज़्यादा महबबत करते हैं और वो आपसे बात नहीं करते हैं या वो आपकी बात नहीं समझते हैं और उसके बाद जब आप पूरे मन से उनको एक बार याद करेंगे उसके बाद आपको तीनों अंडों को लेना है और अपने घर के बाहर जाना है घर के बाहर जाकर आपको किसी भी सूनसान जगे पर जाना है और उसके बाद एक आपको गढ़ा खोदना है और गढ़े के वापस से आपको पुए बहा दिना है ऐसी जगे पर जाना है दौस्तों जहां पर बिल्किल भी गंदगी ना हो कोई भी वह बहुत पर कोई ना करता हो ऐसी जगे पर जाना है। साफ जगे पर जाकर मिट्टी को खोद कर वहां पर यह तीनों अंडे आपको दवा देने हैं और दोस्तों उसके बाद आपको घर वापस आ जाना है और आपको फिर से एक बार वजू कर लेना है आप देखेंगे कि कुछ ही घंटों के अंदर-अंदर आपके पास आपके प्र सिंदगी में कोई और मसला हो तो आप हमारे नंबर पर हमें कॉल भी कर सकते हैं हमारा नंबर आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा उस नंबर पर कॉल करके आप हमसे अपनी जो भी प्रॉब्लम है आपके जो भी मसले हैं उनका हल ले सकते हैं हम आपकी सहायता जरूर करे शब आखेर दोस्तों